Hello everyone, welcome back to my channel. Viewers, आज हम लोग डेली बोले जाने वाले इंग्लिश के Sentences की प्रैक्टिस करेंगे। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। जैसे कि आप सबको पता होगा वंस का मतलब होता है, वंस का मतलब एक बार, वंस का मतलब एक बार। चलें अब इस वर्ड को हम लोग सेंटेंस में इस्तेमाल करके देखते हैं। जैसे कि अक्सर हम लोग कहते हैं हिंदी में, हम लोग ऐसे बोलते हैं कि मैं एक बार वहाँ गया था, मैं एक बार वहाँ गया था। तो मैं लिखूंगी I had gone, गया था यानी कि काम हो चुका था, तो आप हैड का इस्तेमाल करेंगे, I had gone लगाएंगे। I had gone there, वहाँ, वंस मतलब एक बार, I had gone there, वहाँ के लिए आपने देयर का इस्तेमाल किया। और मैं गया था यानी कि I had gone, वहाँ, देयर एक बार, वंस। ओके, उसी तरह से टुगेदर, टुगेदर का मतलब होता है एक साथ। वह सब एक साथ चिल्लाए, they all shouted together. They all यानी कि वह सब, they all वह सब, शाउटेड मतलब चिल्लाना, शाउट का मतलब होता है चिल्लाना, लेकिन शाउटेड मतलब चिल्लाए। दे ऑल शाउटेड टुगेदर, वह सब एक साथ चिल्लाए। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस है, अक्सर हम लोग कहते रहते हैं कि वो केवल वहां जा रहा है, वो केवल वहां जा रहा है। तो मैं कहूँगी he is only going there, he is only going there, जा रहा है तो आप कहेंगे गोइंग। ठीक है, he is यानी कि वो, ओनली का मतलब केवल, इसका मतलब है, गोइंग का मतलब जा रहा, वो केवल जा रहा है, ही is only going, वहाँ there, he is only going there, वो केवल वहाँ जा रहा है। नेक्स्ट है, राम मेरे साथ हमेशा था, था इसलिए आप यहाँ पे वॉज लिखेंगे। Ram was always with me, Ram was always with me. वो स्कूल क्यों नहीं जा रहा? Why is he not going to school, why is he not going to school, वो स्कूल क्यों नहीं जा रहा? Why is he not going to school. Okay, next sentence है सेंटेंस नंबर सिक्स। अब मैंने यहाँ पे लिखा रोहित, रोहित घूमने गया, रोहित घूमने गया। इसे इंग्लिश में कैसे कहेंगे? सिंपल आप कहेंगे Rohit went for a walk. Walk का मतलब यहाँ पे घूमने के आ रहा है। ठीक है, लोग कहाँ जा, कहाँ जाएंगे, लोग कहाँ जाएंगे, लोग कहाँ जाएंगे? Where will people, where will people go, where will people go. Okay, next है नंबर एट। अब मैंने लिखा लोग आए थे, ये मैंने पास्ट की बात कर दी। लोग आए थे यानी कि पीपल केम, पीपल केम, लोग आए थे, पीपल केम। लोग कहाँ जाएंगे? Where will people go, where will people go, लोग कहाँ जाएंगे। नेक्स्ट है नंबर नाइन। अब मैंने लिखा मैं ये खुद, मैं ये खुद करूँगा, मैं ये खुद करूँगा, तो मैं कहूँगी I will do it, I will do it myself, I will do it यानी कि मैं करूँगा, आई मैं ये करूँगा, इसके लिए मैंने बोला I will do it. खुद के लिए मैंने बोला myself, I will do it myself, I will do it myself. बस अभी अभी निकली है, बस अभी अभी निकली है। The bus has just left, the bus has just left. Okay, मैंने तुम्हें कभी कुछ नहीं कहा, मैंने तुम्हें कभी कुछ नहीं कहा। I never said anything to you, I never said anything to you यानी कि मैंने तुम्हें कभी कुछ नहीं कहा। I never said anything to you, I never said anything to you, मैंने तुम्हें कभी कुछ नहीं कहा। ओके, नेक्स्ट है नंबर ट्वेल्व। अक्सर हम लोग बोलते हैं कि आज मैं बहुत जल्दी पहुंचा, आज मैं बहुत जल्दी पहुंचा, ऐसे बोलते हैं। तो आप बोलेंगे I reached very early today, I reached very early today यानी कि आज मैं बहुत जल्दी पहुंचा। I reached very early today. क्या तुम साथ आओगे? क्या तुम साथ आओगे? Will you come along, will you come along, will you come along, क्या तुम साथ आओगे? Will you come along. लोग वहाँ कब से थे? देखिए कब से के लिए आप बोलेंगे फ्रॉम when, when का मतलब कब, और से के लिए आपने लिखा फ्रॉम, फ्रॉम का मतलब से, फ्रॉम when यानी कि कब से, from when were people there, लोग वहाँ कब से थे, from when were people there, वहाँ के लिए there. Okay, थे के लिए आपने यहाँ पे वर का इस्तेमाल किया, लोगों के लिए पीपल का इस्तेमाल किया। ओके, नेक्स्ट है नंबर फिफ्टीन। अब मैंने यहाँ लिखा तुम उस समय, तुम उस समय कहाँ थे, तुम उस समय कहाँ थे, ऐसे बोलते हैं तुम उस समय कहाँ थे, तो आप बोलेंगे इसे इंग्लिश में where were you that time, where were you that time, where were you that time. Okay, यानी कि तुम उस समय कहाँ थे।
यू के साथ वर का इस्तेमाल किया जाता है, ये पास्ट है, इसलिए यहाँ पे आप वर का इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, क्वेश्चन कर रहे हैं, इसलिए आप यहाँ पे where were you that time यानी कि उस समय, दैट टाइम उस समय, where were you that time तुम उस समय कहाँ थे। वो सब भाई के साथ होंगे, वो सब भाई के साथ होंगे। They all will be with भाई। They all will be, will be यानी कि होंगे। They all will be with भाई, भाई के साथ। रोहित के पास पेन होगा। Rohit will have a pen, Rohit will have a pen, Rohit के पास पेन होगा। Rohit will have a pen, Rohit will have a pen. Okay, next है नंबर एटीन। अब मैंने लिखा वह लोग हमारे साथ हैं, वह लोग हमारे साथ हैं, तो आप कहेंगे they people, they people are with us, us यानी कि हमारे साथ, विद अस हमारे साथ के लिए विद अस, ठीक है। और यहाँ पे है है इसलिए आपने आर लगाया, क्योंकि यहाँ पे दे पीपल है यानी कि वह लोग, कई लोग हैं, बहुवचन, इसलिए यहाँ पे आपने आर का इस्तेमाल किया। They people are with us, वह लोग हमारे साथ हैं। क्या तुम थे, क्या तुम थे, were you there, were you there. ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। There is nothing, there is nothing as such, as such का मतलब ऐसा, ठीक है। There is nothing as such, ऐसा कुछ नहीं है। There is nothing as such. क्या तुम थे, were you there, were you there, were you there, क्या तुम थे। Move to the next one, number twenty one. मैंने लिखा काफ़ी समय लग रहा था, काफ़ी समय लग रहा था, ऐसे बोलते हैं काफ़ी समय लग रहा था इसलिए मैंने नहीं किया, काफ़ी समय लग रहा था। तो आप कहेंगे it was taking long time, it was taking long time, it was taking long time. ये क्या करता है, ये क्या करता है, तो आप बोलेंगे what does it do, what does it do, what does it do, ये क्या करता है, व्हाट डज इट डू. मैं वहाँ नहीं जा सकूँगा, मैं वहाँ नहीं जा सकूँगा। I will not be able to go there. Okay, what does it do, ये क्या करता है। It was taking long time, काफ़ी समय लग रहा था। It was taking long time. I will not be able to go there, मैं वहाँ नहीं जा सकूँगा। आज की क्लास कैसी लगी आपको ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करें अपने सभी फ्रेंड के साथ जो कोई भी इंग्लिश को सीख रहा हो। और अगर चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। Thanks for watching.